इसलाम आपको एब्रिवन वेल्कम टू बेगम कीचन मैं हूँ आपकी दोस्ट वोस नाजिश आज हम बहुत ही सिंपल स्टाइल में बनाने जा रहे हैं आलू भरता सबसे पहले हमने लेना है उपलेवे आलू इसका चिक्कल हम उतार लेंगे चिक्कल हमारा एक हाँ से इस तरीके से फोड़े के इसे जादा बारिक नहीं करना है हमने इसे बॉइल करते पर दो ग्लास पानी डाले है अधू सीटी में यह बहुत अच्छे से अब मैं कट करने जा रही हूं थोड़ी सी में हरी मिर्च लोंगी इसमें मैं तीन हरी मिर्च डालेंगी कट कर ले रही हूं इसमें नजर आनी चाहिए तो हम इसमें मेडियम साइज में इसे कट करेंगे अधियातन करें यहां मैंने उबाल के रखी हुए मतर तो हम इसको भी उज़ करेंगे उबली भी है इसका दाना देखिए इतना ही हमें इसे करना था इसे हमने बहुत बॉइल नहीं करा है दाना थोड़ा सा रखा है हमें सिर्फ आपने 5-10 मिनट तक इसे बॉइल करना और यह ऐसी ही दानमठ हो जाएगे तो इसे मैं नहीं दे रही हूं साथ ही हमने लेना है हरा तनिया भी लेनेंगे अब मैं इसे चॉप कर गूँए तनिया हमारा चॉप हो गया है तो इसे भी हम प्लिक को मैं आलो लिये है और इसमें मैं दो चीज दालो के अभी इत्तो है डाल मिश एक खर्मस हम इसमें तक्रीवन डाल गूंगे तो इसी और अप्ली स्पैसी अच्छे लगी है और मैं डालने जा रहे हूं प्ली हाफ नमक कःबी मैं इक तुमस डाल लू है अपकिने टेस्स के अकॉर्डिंग में डाल सकते जहें अब हमें इसे मिक्स करेंगे इस तरीके से हमें इसे मिक्स करेंगे यह बहुत टेस्टी लगते हैं हमारे गर में यह बहुत जादा पस्त करे जाते हैं यह किनन आपी ट्राइ करेंगे तो आपी इसको बहुत पस्त करेंगे और यह बहुत एजी बने वाली रेसिपी है तो आप जरूर इसे ट्राइ करेंगा अब मैं इसे ट्राइ कर लूंगी एक कढाई लिया है इसमें हम थोड़ा सा आईल लालेंगे बस इनफ है अब हम इसमें डालेंगे इसमें डालेंगे सुखा धनिया साबित धनिया के बाद हम इसमें डालने जा रहे हैं अपने आलू जादा देल लागाने के तो दो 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 दिया है और ये मता दालोंगी मैं ठीके हरी मेश्वी डाल देंगे और तक्रीबन इसे हम रख देंगे दस मिनट तो एक लिट लगा देंगे और दस मिनट के लिए वेट करेंगे कर दो दुड़ी क्रू़ी कि अप्राइब रखे को अप्राइब दो प्राइब को प्राइब दोड़ा है कि अप्राइब दोड़ा सही ने बूलेंगी बहुत और दी जादा प्रिस्टी दखी है और यह पूरी है तो यह अज़ियो अच्छे लगे तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे चैनल को मैं हूं आपकी दोस्स नाजिश आज हमने बनाया है बोड़ी ही सिंपल स्टाइल में अलू भरता और यह बहुत यमी है अच्छा इसके लिए आलू मैं आपको बता दू आलू जो है वह पहाड़ी आलू लिया है बहुत ही टीस्टी होता है यह और जब आलू भरता बनता है तो बहुत ही यमी बनता है बहुत ही कुछ भी नहीं डालो आप इतना टीस्टीप बनता ही है तो वीडियो अच्छी लगे लाइक जरू करिएगा और अपना खूब खयाल रखेगा दूआ में मुझे जरू याद रखे थैंक इस फॉर वाचिंग